Hello children, in this video we will learn about parts of sentence, the predicate. इससे पहले वाले वीडियो में हमने पार्ट ऑफ सेंटेंस को में सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट को देखा था। सेंटेंस को हमने दो भागों में बांटा था, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। तो सब्जेक्ट्स के हमने डिवीजन किए थे, पार्ट्स किए थे। सब्जेक्ट्स के कितने पार्ट्स हो सकते हैं? क्वालिफायर, हेडवर्ब, क्वालिफायर में डिटर्मिनर, एडजेक्टिव, हेडवर्ब में नाउन, इस प्रकार से हमने उसको किया, बांटा था। अब हम इसमें पढ़ेंगे द प्रेडिकेट, जो सेकंड पार्ट है द प्रेडिकेट, सेंटेंस का दूसरा भाग। प्रेडिकेट क्या होता है? सब्जेक्ट कर्ता के विषय में जो कुछ कहा जाए, कर्ता जो काम कर रहा है, जो उसके लिए कहा जा रहा है, उसे प्रेडिकेट कहते हैं। जैसे द बॉयज क्या है? सब्जेक्ट, कर्ता है, वो क्या कर रहे हैं? रन, दौड़ रहे हैं, ठीक है, दौड़ते हैं। अब वो दौड़ते हैं तो ये जो है, ये क्या हो गया? प्रेडिकेट हो गया। द डॉग बार्क्स, बार्क्स कुत्ता भौंकता है, ठीक है। द गर्ल इज गोइंग, लड़की जा रही है। तो ये जो आ, जा रही है, बार्क्स, रन है, ये क्या हो गए? प्रेडिकेट में आएँगे। और सब्जेक्ट ये है, कर्ता जो काम कर रहा है वो ये कर रहे हैं। अब इनमें देखो, इसमें ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं हो रही है, वाक्य पूरा हो जा रहा है। द बॉयज रन, लड़के लड़के दौड़ते हैं। तो अब इसमें और आगे कोई ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं हो रही है, कर्म की आवश्यकता नहीं हो रही है, तो ये इसको बोलेंगे इनट्रांसिटिव वर्ब। ऐसे वर्ब जिनमें ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं होती है और अपने में ही पूरे हो जाते हैं, ऐसे वर्ब्स को हम इनट्रांसिटिव वर्ब्स बोलते हैं। जैसे द डॉग बार्क्स, अब इसमें हमने ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं है, कुत्ता भौंकता है, बस कुत्ता भौंकता है, तो हम इसमें यहाँ पर ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं है, तो ये वर्ब जो हो गई वो क्या हो गई? इंट्रांसिटिव वर्ब। जिसमें ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं होती है उनको हम इंट्रांसिटिव वर्ब कहते हैं, ठीक है। अब अगला है सब्जेक्ट को अब हमने और और प्रेडिकेट को कैसे बांटा है। जैसे महेश राइट्स अ लेटर, इसमें देखो राइट्स और ए लेटर जो है, राइट्स जो है वर्ब ट्रांसिटिव है। क्यों है ट्रांसिटिव? क्योंकि इसको ऑब्जेक्ट की आवश्यकता हो रही है, वो लिखता है। महेश पत्र, एक पत्र लिखता है, महेश लिखता है, क्या लिखता है? कंप्लीट सेंटेंस नहीं है, क्या लिखता है? एक पत्र लिखता है, तो ऑब्जेक्ट की आवश्यकता हो रही है, तो ये ट्रांसिटिव वर्ब हो गई। Writes, shoot, is buying, Mohan shoot a bird, ठीक है। तो यहाँ पर जो शूट है उसको आवश्यकता है, क्या शूट कर रहा है मोहन? एक चिड़िया को। तो एक बर्ड जो है वो ऑब्जेक्ट है, तो इसको, इस वर्ब को ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है, तो इसको ट्रांसिटिव वर्ब कहेंगे। My servant is buying bananas, मेरा नौकर के खरीद रहा है, क्या खरीद रहा है? केले। मेरा नौकर केले खरीद रहा है। तो इस प्रकार से हमने प्रेडिकेट को किस भाग में बांटा? वर्ब और ऑब्जेक्ट में। ये प्रेडिकेट्स के भाग हैं। तो इन शॉर्ट में writes shoot in buying transitive verb है, क्योंकि इसमें कर्म की आवश्यकता हो रही है। अब हम आगे और दूसरे टेबल में देखेंगे, जैसे Sita gave me a book. अब इसमें हमने प्रेडिकेट को वर्ब, ट्रांसिटिव, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट में, ऑब्जेक्ट जो है वो डायरेक्ट है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में बांटा है। तो क्या होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और क्या होता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो यूज होंगे वो होंगे सजीव वस्तु के लिए और इनडायरेक्ट होता है निर्जीव वस्तु के लिए। जैसे Sita gave me a book, तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट यहाँ पर है ए बुक, उसने बुक दी किसको? मुझे। तो ये इनडायरेक्ट, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। Mohan wrote a wrote him a letter, Mohan ने उसको एक पत्र लिखा। तो जो एक पत्र ये है निर्जीव वस्तु के लिए डायरेक्ट आता है और ए लेटर, और किसको दिया? मुझको दिया। लेकिन ऐसा नहीं है, कभी कभी जो I gave Sohan a horse, direct में सजीव भी आ सकता है। मैंने सोहन को एक घोड़ा दिया, ठीक है, तो मैंने घोड़ा दिया, तो यहाँ पर जो ए हॉर्स है वो निर्जीव नहीं है ना, ये तो सजीव वस्तु है। तो कभी कभी डायरेक्ट में हम सजीव को भी इस्तेमाल प्रयोग करते हैं। तो प्रेडिकेट को हमने किस किस में भागा या भा, बा, बांटो भागा किस किस में डिवाइड किया? वर्ब में, ऑब्जेक्ट, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट में। गेव मी अ बुक, ठीक है। तो इसमें गेव, रोट सकर्मक क्रियाएं जो ट्रांसिटिव वर्ब होती है इनको क्या बोलते हैं? सकर्मक क्रियाएं हैं और प्रत्येक में दो ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है। और मी, हिम जो है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और a book a letter direct object है और a horse is a direct object और यहाँ पर ये लिविंग थिंग है, यहाँ नॉन लिविंग थिंग नहीं है, कभी ऐसा भी होता है। अब अगला टेबल में हम देखेंगे, जैसे Sarla keeps her home clean, इसमें हमने प्रेडिकेट को वर्ब, ट्रांसिटिव, ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट में बांटा है। तो देखो, सरला रखती है अपने घर को साफ, ये जो है ये कॉम्प्लीमेंट जो होता है, ये पूरक बोलते हैं इसको हिंदी में, ये वाक्य को पूर्ण करता है। जैसे सरला अपने घर को रखती है, क्या रखती है? गंदा रखती है, साफ रखती है, है ना? तो यहाँ पर ये इस क्लीन वर्ड से ये पूरा वाक्य पूरा हो जा रहा है तो इसको कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं। तो इसमें प्रेडिकेट में कौन कौन से भाग हैं? वर्ब जो ट्रांसिटिव है, जिसको कि ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है, और ऑब्जेक्ट दो हैं, पहला ऑब्जेक्ट और दूसरा ऑब्जेक्ट जो है वो कॉम्प्लीमेंट है, जो वाक्य को पूरा कर रहा है। He made the teacher angry उसने अध्यापक को कर दिया। क्या? क्या कर दिया? एंग्री गुस्सा कर दिया, खुश कर दिया हैप्पी कर दिया, है ना? लेकिन यहाँ पर क्या है एंग्री से जो सेंटेंस है पूरा अच्छी तरह से क्लियर हो जा रहा है। तो इसमें वर्ब ट्रांसिटिव होते हुए भी अपूर्ण अर्थ वाले हैं, ठीक है? इसमें वर्ब को ऑब्जेक्ट मिला है, लेकिन तब भी ये अपूर्ण है। इसको कॉम्प्लीमेंट की आवश्यकता हो रही है, इसलिए तो जो कॉम्प्लीमेंट होते हैं उसमें क्या क्या आ सकता है? नाउन आ सकता है, संज्ञा आ सकती है, एडजेक्टिव आ सकता है, और एडवर्ब आ सकता है, या एडवर्बियल फ्रेजेस आ सकते हैं इन वाले शब्दों में, ठीक है? अब हम अगला जो है वो पढ़ेंगे टेबल, जैसे है सब्जेक्ट एंड अब है Mohan is a carpenter, Mohan एक कारपेंटर है, ठीक है? तो यहाँ पर these pens are cheap, the cups are on the table. तो ये जो है ये लिंकिंग वर्ब्स हैं, इनको इज, आर जो है, वॉज और भी कई हैं सेंटेंसेस, तो उन जो ये सब इनका इस्तेमाल होता है, इनके अलावा बहुत सारे हैं लिंकिंग जो तुम जानते हो, तो उसको लिंकिंग वर्ब का इस्तेमाल किया गया है और कॉम्प्लीमेंट है a carpenter. Mohan is, Mohan है, क्या है मोहन? ए कारपेंटर, वाक्य को पूरा कर रहा है। तो इन वाक्यों में प्रेडिकेट के साथ साथ लिंकिंग वर्ब तथा उसके कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट में नाउन, एडजेक्टिव, ये नाउन हो गया ना कारपेंटर, चीप क्या हो गया एडजेक्टिव, विशेषता है कि पेन, पेन कैसे हैं, सस्ते हैं। और इसमें क्या बोला है adverbial, adverbial phrases, adverbial phrases, phrase. तो एडवर्बियल फ्रेज क्या होता है? क्रिया विशेषण, है ना। तो ऑन द टेबल, टेबल के ऊपर, ये विशेषता है, वाक्यांश है, एक वाक्यांश है, वाक्य का अंश है और उसमें एक विशेषण होता है, तो उसको हम एडवर्बियल फ्रेज कहते हैं, ऑन द टेबल. इन तो इस तरीके से प्रत्येक लिंकिंग वर्ब को प्रेडिकेट पूर्ण करने के लिए कॉम्प्लीमेंट की आवश्यकता होती है, इन कोई ना कोई कॉम्प्लीमेंट की आवश्यकता जरूर होगी। उसके बाद आता है अगला, एक इस तरीके से भी होता है, जैसे एक है the student love to read, Sachin likes to play cricket, इसमें टू टू का इस्तेमाल है देखो। तो यहाँ पर जो वर्ब के साथ जो ऑब्जेक्ट है इन्फिनिट वर्ब टू का इस्तेमाल हो रहा है। इसको इन्फिनिट वर्ब टू को लगा करके इस तरीके से भी सब्जेक्ट किसी सेंटेंस को डिवाइड किया जा सकता है। इसमें प्रेडिकेट में क्रिया वर्ब का कर्म object infinitive to plus verb है। ठीक है, टू रीड टू प्ले जहाँ पर आएगा वो इन्फिनिट वर्ब होगी। और ऐसे भी होता है, he likes drinking milk, Sunil hated smoking, ING form लग रहा है, है ना। सब्जेक्ट है ही, पसंद करता है दूध पीना, तो प्रेडिकेट में ये वर्ब लाइक्स हो गई और ये ऑब्जेक्ट क्या है, ड्रिंकिंग मिल्क। तो जहाँ पर आईएनजी का फॉर्म हो रहा है इसको बोलते हैं जिरेंड, वर्ब प्लस आईएनजी। जहाँ पर वर्ब प्लस आईएनजी का फॉर्म होता है तो वहाँ पर जिरेंड का भी इस्तेमाल प्रेडिकेट में ऑब्जेक्ट के रूप में ऑब्जेक्ट में होता है। तो इस प्रकार से हम प्रेडिकेट को कई इस तरीके से अलग-अलग सेंटेंस के हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से मुझे आशा है कि तुम्हें ये समझ में आया।